तो गाइज आज है हमारे पास सोलह सौ रुपये में आने वाली अब तक की सबसे बड़ी डिस्प्ले वाली स्मार्ट वॉचेज। इन दोनों स्मार्ट वॉच में आप लोगों को 2.01 इंच की काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले प्रोवाइड करती है कंपनी, और इसी के साथ साथ यहाँ पे दोनों स्मार्ट वॉचेस में काफ़ी सारे सिमिलर फीचर्स भी मिल जाते हैं। और ये दोनों स्मार्ट वॉचेस सेम ब्रांड्स की तरफ से आती है। दोनों का प्राइस अभी आप लोग को सोलह सौ रुपये देखने को मिल जाएगा। इनमें से एक है Fire Boltt Ninja Call Pro Max, जो कि काफ़ी पहले लॉन्च हो चुकी थी अमेजॉन के ऊपर, और दूसरी अभी फ्लिपकार्ट पर लॉन्च हो चुकी है जो कि है Fire Boltt Ninja Pro Max Ultra. इन दोनों स्मार्ट वॉचेस में लगभग सेम फीचर्स देखने को मिलते हैं, बट जो डिफरेंस है उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलते हैं फटाफट COMPARISON स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं क्या क्या दोनों में सिमिलर फीचर्स, क्या है डिफरेंट फीचर्स। आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी इन दोनों स्मार्ट वॉच के COMPARISON Video के लिए, क्योंकि दोनों का प्राइस सेम है, फीचर्स भी लगभग यहाँ पे सेम ही देखने को मिलते हैं। तो इस वीडियो में सारी कंफ्यूजन आप लोगों की दूर होने वाली है, तो एंड तक आप लोग बने रहना। पर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूंगा, अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो। आप लोगों की डिमांड पर मैं वीडियोस लेके आता रहता हूं। बाकी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। सबसे पहले बात करते हैं दोनों स्मार्ट वॉच के लुक एंड डिजाइन के बारे में। तो यहाँ पर दोनों ही स्मार्ट वॉचेस रेक्टेंगुलर शेप के साथ आती है और दोनों का डिजाइन एंड लुक भी सेम देखने को मिल जाता है। साइड में एक बटन प्रोवाइड किया गया है जिसको प्रेस करके आप लोग बैक जा सकते हो, और दोनों में आप लोगों को 22 mm का सिलिकॉन स्ट्रैप प्रोवाइड किया गया और दोनों की क्वालिटी काफी जबरदस्त देखने में लगती है। बाकी Fire Boltt Ninja Call Pro Max में आप लोगों को प्रॉपर प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिल जाती है। बाकी बात करें Fire Boltt Ninja Pro Max Ultra के बारे में, तो यहाँ पर प्रॉपर मेटेलिक फ्रेम प्रोवाइड किया गया है और बैक साइड में ग्लास फिनिश का यूज किया गया है। इसके अलावा दोनों में ही आप लोग को inbuilt mic and speaker provide किया जाता है, जिसके थ्रू आप लोग ब्लूटूथ कॉलिंग को यूज कर सकते हो। अगर मैं बात करूं इन दोनों स्मार्ट वॉच के ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो यहाँ पर बस एक डिफरेंस देखने को मिला जो कि बहुत बड़ा कह सकते हो आप लोग। मेटेलिक फ्रेम देखने को मिलता है Fire Boltt Ninja Pro Max Ultra के अंदर। बाकी Fire Boltt Ninja Call Pro Max में आप लोग को प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिल जाती है। तो डेफिनेटली यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी के मामले में Fire Boltt Ninja Pro Max Ultra winner रहती है। अब बात करेंगे दोनों स्मार्ट वॉचेस के सिमिलर फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पर दोनों वॉच में आपको 2.01 इंच की काफ़ी बड़ी एचडी डिस्प्ले प्रोवाइड की गई है और इनकी क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त देखने में लगती है यार। बाकी यहाँ पर आप लोग खुद भी नोटिस कर सकते हो बेजल्स भी बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर सेम पिक्सल देखने को मिलता है दोनों स्मार्ट वॉचेस में। तो आप लोग इन दोनों स्मार्ट वॉच को आउटडोर इंडोर कहीं पर भी बेझिझक यूज़ कर सकते हो। विजिबिलिटी को लेकर कोई भी इशू फेस करने को नहीं मिलता है। लेकिन यहाँ पर जो मैंने नोटिस किया है Fire Boltt Ninja Call Pro Max में आप लोग को ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले देखने को मिलती है। इन दोनों स्मार्ट वॉच की डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी बढ़िया कहूंगा मैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा बेटर निकल के आती है Fire Boltt Ninja Call Pro Max की डिस्प्ले। इसके अलावा कलर एक्यूरेसी, कंट्रास्ट वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा बैलेंस देखने को मिल जाएंगे।
बाकी बात करें अदर फीचर्स के बारे में तो ऑफकोर्स दोनों वॉच में मिलता है आपको Bluetooth calling, voice assistant. Health tracking की बात अगर मैं करूं तो यहाँ पे मिलेगा S P O two, heart rate, sleep monitor, stress monitor, breath monitor, इसी के साथ साथ बीपी मॉनिटर जैसे फीचर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं। बाकी बात करें स्पोर्ट्स मोड के बारे में तो दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में 120 प्लस स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किए गए और इसी के साथ साथ स्पोर्ट्स रिकॉर्ड का भी ऑप्शन प्रोवाइड किया गया है। तो आप लोग जो भी एक्टिविटीज़ करोगे उसका डेटा बाद में भी जाकर चेकआउट कर सकते हो। इसके अलावा बेसिक फीचर्स की बात करूं तो यहाँ पे मिलता है music control, camera control, weather forecast, stop watch, alarm, और आप लोग दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में ही अलार्म को सेट कर सकते हो, एप्लीकेशन की जरूरत नहीं पड़ती है। इसके अलावा find my phone, do not disturb जैसे काफ़ी सारे यूजफुल फीचर्स भी दिए गए हैं। लेकिन इनके फीचर्स यहीं पर खत्म नहीं होते हैं। दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में आपको टाइम पास के लिए गेम का भी ऑप्शन प्रोवाइड किया गया, तो आप लोग इसको भी खेल सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे कैलकुलेटर जैसे अच्छे फीचर्स भी देखने को मिल जाते हैं, तो डेली लाइफ में आप लोग इसको भी यूज़ कर सकते हो। और इसके अलावा यहाँ पर दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में एट टाइप्स के डिफरेंट डिफरेंट मेन्यू स्टाइल भी देखने को मिल जाते हैं। तो आप लोग देख रहे हो यार, सोलह सौ रुपये के अंदर आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। बैटरी बैकअप की बात करें तो यार देखो, Fire Boltt Ninja Call Pro Max में मुझे ज़्यादा बैटरी बैकअप देखने को मिला था, क्योंकि इस स्मार्ट वॉच को काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ मैं। इस वॉच को अगर आप लोग नॉर्मली यूज़ करते हो तो आराम से यहाँ पे आपको चार से पाँच दिन का बैटरी लाइफ देखने को मिल जाएगा। कॉलिंग के साथ दोनों स्मार्ट वॉच में आपको एक से दो दिन का ही बैटरी लाइफ देखने को मिलने वाला है। देखा आप लोगों ने यहाँ पर दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में आपको सेम फीचर्स प्रोवाइड किए गए हैं, बिल्कुल भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है फीचर्स के मामले में। अगर डिफरेंस है तो वह है वाटर रेजिस्टेंस का। I P sixty seven के साथ आती है Fire Boltt Ninja Call Pro Max, I P sixty eight की रेटिंग प्रोवाइड की गई है Fire Boltt Ninja Pro Max Ultra में। तो यही है इसके डिफरेंट फीचर्स। बाकी बात करें इनके बिल्ड क्वालिटी की तो यहाँ पर Fire Boltt Ninja Call Pro Max में जैसे मैंने आप लोगों को बताया था प्रॉपर प्लास्टिक का यूज़ किया गया है। Fire Boltt Ninja Pro Max Ultra में आप लोगों को प्रॉपर मेटेलिक फ्रेम प्रोवाइड किया गया है, बैक साइड में ग्लास फिनिश देखने को मिल जाता है। तो यही है सबसे बड़ा डिफरेंस बिल्ड क्वालिटी के मामले में। बाकी इन दोनों स्मार्ट वॉच में फीचर्स तो सेम ही देखने को मिल जाते हैं। अब बात करेंगे दोनों वॉच के यूआई परफॉर्मेंस के बारे में। इन दोनों स्मार्ट वॉच को यूज़ करते हुए मुझे अच्छा खासा टाइम हो चुका है, तो मैंने यहाँ पर नोटिस किया यार दोनों स्मार्ट वॉचेस सेम परफॉर्म करती है यूआई के मामले में। दोनों में से किसी में भी आप लोगों को लैग या फिर हैंग जैसा इशू फेस करने को नहीं मिलता है। काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करती है दोनों स्मार्ट वॉच की यूआई। इसके अलावा बात करते हैं एक्यूरेसी के बारे में और देखते हैं दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच ज़्यादा एक्यूरेट डेटा प्रोवाइड करती है हमें। तो इन दोनों स्मार्ट वॉच को पहन के मैंने सबसे पहले अपना हार्ट रेट टेस्ट किया था और यहाँ पर भी आप लोग नोटिस कर सकते हो दोनों ही स्मार्ट वॉचेस में आपको सिमिलर रीडिंग ही देखने को मिलती है। एट दी एंड भी यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट डेटा प्रोवाइड करती है दोनों ही स्मार्ट वॉचेस। सिर्फ और सिर्फ एक से दो रीडिंग का फर्क देखने को मिलता है ऑक्सीमीटर से। बाकी एस पी टू के अंदर भी दोनों ही स्मार्ट वॉचेस सेम परफॉर्म करती है, यहाँ पर भी सिमिलर डेटा देखने को मिल जाएगा। एट दी एंड यहाँ पर भी आपको एक रेटिंग का ही फर्क देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा इन दोनों स्मार्ट वॉच को मैंने हवा में और टेबल पर रख के टेस्ट किया था, कहीं पर भी कोई रीडिंग शो नहीं करती है, तो सेंसर भी काफ़ी जेन्युइन प्रोवाइड किए गए। लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को रिकमेंड यही करूँगा यार, किसी भी स्मार्ट वॉच पर रिलाई मत रहा करो, चाहे वो किसी भी ब्रांड्स का हो। सीरियस कंडीशन में डॉक्टर से कंसल्ट किया करो, क्योंकि स्मार्ट वॉचेस इतनी ज़्यादा रिलायबल नहीं होती है।
अब चलते हैं फटाफट कॉलिंग टेस्ट भी कर लेते हैं दोनों स्मार्ट वॉच की और देखते हैं दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच ज़्यादा बेटर कॉलिंग क्वालिटी प्रोवाइड करती है।
हेलो।
हाँ ब्रदर, क्या हाल है?
हाँ। बढ़िया भाई, तू बता।
बस बढ़िया। आवाज़ आ रही है मेरी सही?
हाँ बढ़िया आ रही है, क्यों क्या हुआ?
अरे मैं ना वॉच की टेस्टिंग कर रहा था, फायरबोल्ट की वॉच आई थी मेरे पास, कॉलिंग टेस्ट कर रहा था।
अच्छा नहीं नहीं बेहतरीन आ रही है आवाज़ तो, जैसी आती है ना वैसी आ रही है। हेलो।
हाँ भाई, आवाज़ आ रही है मेरी?
हाँ आ रही है, सब बढ़िया।
हाँ सब बढ़िया। अरे यार मैं ना वॉच से कॉल कर रहा था।
नहीं मेरे को तो सही आ रही है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
वैसे तो मैंने दोनों स्मार्ट वॉच को अच्छे खासा टाइम से यूज़ भी किया, कॉलिंग क्वालिटी को भी चेकआउट किया था। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर दोनों ही स्मार्ट वॉचेस सेम परफॉर्म करती है कॉलिंग के मामले में भी। और अब आते हैं फाइनली कंक्लूजन पे और बात करते हैं आप लोगों को इन दोनों में से कौन सी स्मार्ट वॉच लेनी चाहिए अंडर 1600, कौन सी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करती है, किसकी बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा बेटर है, ये तो आप लोगों ने खुद भी जज कर लिया होगा कौन सी स्मार्ट वॉच यहाँ पर वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करती है। देखो यार फीचर्स वाइज यहाँ पर दोनों ही स्मार्ट वॉचेस सेम है, बिल्कुल भी फर्क देखने को नहीं मिलता है फीचर्स वाइज, बस यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी में थोड़ा सा चेंज किया गया है। Fire Boltt Ninja Pro Max Ultra में आप लोगों को मेटेलिक फ्रेम मिल जाता है, इसके अलावा निंजा Call Pro Max में पॉलीकार्बोनेट की बॉडी देखने को मिल जाती है। तो यही है सबसे बड़ा डिफरेंस, बाकी सारी चीज़ें आपको सेम देखने को मिल जाएगी। बाकी मुझे Fire Boltt Ninja Call Pro Max की डिस्प्ले ज़्यादा बेटर लगी है निंजा Pro Max Ultra से। इसके अलावा मैंने दोनों स्मार्ट वॉचेस को अच्छे से टेस्ट करके दिखा दिया वीडियो के अंदर, तो आप लोग खुद भी डिसाइड कर सकते हो। अगर आप लोगों को स्ट्रॉन्ग मेटेलिक बिल्ड चाहिए तो डेफिनेटली आप लोग Fire Boltt Ninja Pro Max Ultra को चेकआउट कर सकते हो। तो देख लेना दोनों ही स्मार्ट वॉचेस के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए, जाकर चेकआउट कर सकते हो। सो बस आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करूंगा आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दो। मैं मिलूंगा आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।